नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एग्जाम पास पे। मैं हूं JP Shukla, आपका जीएस मेंटर, और आज हम पढ़ने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, भारत का जो संविधान है, भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके सोर्सेस के बारे में, उसके स्रोत के बारे में, और जब हमारा संविधान लागू हुआ था, हमारे देश की जो नींव कही जाती है और देश जो चलता है, किसी भी देश में जो चीज़ें चलती हैं, रूल बुक जो होती है वो उसका संविधान होता है, तो उसी के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज करने वाले हैं। कुछ इन्फॉर्मेशन जो हमारे कोर्स के रिलेटेड है वो आपको मैं बता देता हूँ। एग्जाम पास जो है वो आपके लिए एक तरह से एसएससी का लाइव बैच लेके आ रहा है, तो जो भी एसएससी सीजीएल के एस्पिरेंट है, सीएचएसएल के एस्पिरेंट है, उनके लिए बहुत अच्छा इंटरेक्टिव क्लास होने वाला है। लाइव क्लासेस होंगी, इसमें आपको बहुत सारी क्लासेस मिलेंगे, ढाई सौ से ज़्यादा लाइव क्लासेस मिलेंगे। साथ ही साथ जीएस की मेंटोरशिप आपकी मैं करूंगा, मैथ्स की प्रतीक सर करेंगे, और भी बहुत सारे एक्साइटिंग चीज़ें आपको मिलेंगी, पीडीएफ मिलेंगे, तो आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे दिए जो नंबर्स हैं वहाँ पे आप कॉल कर सकते हो। अदरवाइज आपको अगर मान लो कूपन चाहिए या फिर ऑफर चाहिए तो आप कूपन कोड यूट्यूब 85 लगा सकते हो, जिससे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो सेशन को स्टार्ट करेंगे। एक और चीज़ आपको बता दूं, एग्जाम पास पर मैं डेली क्लासेस लेता हूं। एक बारह बजे क्लास होती है यहाँ पे साइंस एंड टेक की क्लास, और एक क्लास होती है आपकी जीएस की क्लास। ये देखो साइंस एंड टेक का मेरा स्केड्यूल है, इसमें जो हमारी फिजिक्स होती है, केमिस्ट्री होती है, बायोलॉजी होती है, जूलॉजी होती है और बॉटनी होती है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी होती है, वो सब मैं आपको पढ़ाता हूँ। तो वहाँ पे आप डेली क्लासेस ले सकते हो एग्जाम पास पे। साथ ही साथ जो हिस्ट्री, पॉलिटी और ज्योग्राफी के सब्जेक्ट हैं उसकी क्लास मैं लेता हूँ दो पंद्रह पी एम पर, तो आप मुझसे ज्वाइन कर सकते हो। सेशन को बिना किसी देरी के स्टार्ट करेंगे। आपका समय मैं नहीं लूंगा, क्योंकि आपका जो समय है, विद्यार्थियों का जो समय है वो बहुत कीमती है आपके जीवन के लिए, आपके विकास के लिए, आपकी तैयारी के लिए। पहला क्वेश्चन मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ, आप सभी क्वेश्चन को पढ़िएगा, कमेंट बॉक्स में अपने उत्तर को अटेम्प्ट करिएगा, या फिर आप वीडियो को पॉज करके भी अपने जो उत्तर है उसको चेक कर सकते हो। आंसर्स मैं आपको प्रोवाइड करूंगा जिससे आप अपनी तैयारी को चेक कर सकते हो। क्वेश्चन पहला क्या कहता है, ध्यान से पढ़ो। क्वेश्चन कहता है who among the following was the president of constituent assembly of India. मतलब क्या, भारत की जो संविधान सभा थी, संविधान जैसे बनाते हैं टाइम तो एक असेंबली बनाई गई या संविधान सभा बनाई गई, तो उसके जो प्रेसिडेंट थे वो कौन थे। आपका जो विकल्प है चारों, पहला कहता है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, दूसरा विकल्प आपके सामने जवाहरलाल नेहरू जी हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर थे, उसके बाद एम एस जिन्ना, और जो लास्ट विकल्प है लाल बहादुर शास्त्री जी। तो सही आंसर मैं आपको बता देता हूं, लेकिन आप अपने जो आंसर्स है कमेंट बॉक्स में जरूर डालना, जिससे आपकी तैयारी आपको मालूम हो सके। सही आंसर जो है वो option A doctor Rajendra Prasad है। ये हमारे देश के पहले राष्ट्रपति भी थे और 1946 में, नोट डाउन कर लेना, 1946 में, 1946 में इनको संविधान सभा का या फिर जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है उसका प्रेसिडेंट बनाया गया था, और ये हमारे देश के बहुत ही इंपॉर्टेंट फिगर रहे हैं तभी से। आई थिंक ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। भारत के पहले प्रेसिडेंट थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और साथ ही साथ वो संविधान जो सभा थी उसके अध्यक्ष भी थे। अब देखो अगला क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ, ध्यान से देखना और बिना टाइम वेस्ट किए हुए इसका सही उत्तर अपना कमेंट बॉक्स में डालना। अगला प्रश्न आपके सामने है, कहता क्या है कि विच वॉज डिस्क्राइब्ड, देखो ध्यान से, क्या कहता है, which was describe B R Ambedkar, मतलब क्या अंबेडकर साहब ने किस चीज को संविधान के किस अंग को आत्मा कहा है, हृदय कहा है, हृदय और आत्मा की बात कही है किस भाग को संविधान के। तो उसमें जो आर्टिकल है, उसमें जो इंपॉर्टेंट अधिकार है उनके बारे में देखो चारों ऑप्शन दिए हैं। पहला है राइट टू इक्वालिटी या फिर जिसको समानता का अधिकार बोलते हैं। दूसरा ऑप्शन है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, मतलब क्या कि शोषण के विरुद्ध अधिकार। तीसरा ऑप्शन आपके सामने है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, मतलब क्या संवैधानिक उपचारों का अधिकार। जो अंतिम ऑप्शन है आपका right to freedom of religion, मतलब क्या धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। ये चारों मूल अधिकार हैं और इसमें से कौन सा ऐसा अधिकार है आपको बताना है जिसको जो हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब थे, जिनको भारतीय संविधान का पिता भी कहा जाता है, क्योंकि उनका जो कंट्रीब्यूशन है हमारे संविधान के निर्माण में बहुत ज़्यादा है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी है, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, संवैधानिक उपचारों का जो अधिकार है आर्टिकल 32, आर्टिकल 32 के तहत यह आता है और यही संविधान की आत्मा कहा गया है। रीजन क्या देखो ध्यान से, इसमें क्या चीज है, इसमें है रिट्स के बारे में बात की गई है, रिट्स। तो जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है वो हमारे जो फंडामेंटल राइट्स है, हमारे जो मूल अधिकार हैं, उसको प्रोटेक्शन देगा, उसकी रक्षा करेगा और इसके लिए वो आदेश जारी कर सकता है। अगर मान लो आपके फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन हो रहा है तो आप जो सुप्रीम कोर्ट है या फिर हाई कोर्ट है उसके तहत आप जा सकते हो और वो रिट्स जारी करेगा जिससे आपके अधिकारों का संरक्षण होगा। रिसेंटली ये काफी न्यूज में था, अर्नब गोस्वामी के केस में भी फंडामेंटल राइट्स के वायलेशन को लेकर वो गए थे और कंगना रनौत के केस में भी आपने देखा होगा कि फंडामेंटल राइट्स के वायलेशन के तहत उन पे जो बीएमसी ने एक तरह से उनके बिल्डिंग पे बुलडोजर चलवाया था, उसके कंपनसेशन के लिए वो हाई कोर्ट में गई थी। तो ये सब बड़े इंपॉर्टेंट है। तो आपका जो ऑप्शन हो गया यहाँ पे राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, ये सही ऑप्शन होगा। और इसमें देखो रिट्स आती हैं बेसिकली पांच प्रकार की, जिसमें मैंडमस होता है, हेबियस कॉर्पस होता है और सेंचुरी होता है। ये सभी पांचों रिट्स मैंने डिटेल में करा रखी है, तो अगर आप चाहो तो पॉलिटी में आप मेरे द्वारा जो भी Exampass पे लेक्चर्स प्रोवाइड किए गए पॉलिटी के लेक्चर्स, उसको एक बार रेफर करना, आपको डिटेल में समझ में आ जाएगा। तो इसका सही आंसर था ऑप्शन सी। आई थिंक ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन आज का हम बढ़ते हैं बिना किसी देरी के। आपके क्वेश्चन क्या बोलता है कि संविधान बनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा था? दुनिया में जो भी रूल बुक होते हैं, जो भी संविधान होते हैं, उसको बनाने वाला रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन दुनिया में कौन सा देश था? आपके पास चारों विकल्प यहाँ पे मौजूद है। पहला विकल्प कहता है यहाँ पे इंडिया, ये इंडिया, दूसरा है इंग्लैंड, तीसरा यूएसए और जो अंतिम विकल्प है वो कहता है श्रीलंका। तो इसका सही आंसर मैं आपको बता दूं, ऑप्शन जो सी है, option C USA, United State of America. USA ने 1778, 1778 या फिर आ, मैं एक बार इरेज कर देता हूँ, थोड़ा सा राइटिंग बहुत अच्छी नहीं है मेरी, देखो मैं एक बार इरेज करने का प्रयास करता हूँ। वन सेवन सेवन एट। 1778 में जो यूएसए है या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका है, उसने अपना जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको बनाया था, उसको लागू किया था। तो पहला देश आपका ऑप्शन सी हो जाएगा यूएसए। इंडिया में बहुत बाद में आया क्योंकि इंडिया की आज़ादी बहुत बाद में हुई और ब्रिटेन में जनरली लिखित जो संविधान है उसका कल्चर पहले नहीं था। और श्रीलंका तो हमसे बाद ही आज़ाद हुआ है, तो ऑब्वियसली ऑप्शन जो होगा वो यूएसए होगा। अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, कहता क्या है कि जो इम्पीचमेंट की प्रोसेस है, ये जो राष्ट्रपति के ऊपर महाभियोग लगाया जाता है, उसको पहले जो हमारे देश को अपनाया गया हमारे देश के संविधान में, वो कहाँ से लिया गया? तो देखो जो Sources of Indian Constitution है उसमें इंपॉर्टेंट ये एक तरह से क्वेश्चन हो जाता है कि जो इम्पीचमेंट की प्रोसेस है या फिर राष्ट्रपति को हटाने का जो प्रावधान है वो किस देश से लिया गया। तो आपका जो सही आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन इसका ए है, मतलब क्या अमेरिका में। देखो रिसेंटली क्या था, डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर दूसरी बार इम्पीचमेंट हुआ, तो यूएसए के एकमात्र ऐसे प्रेसिडेंट है इस टाइम पे डोनाल्ड ट्रंप, वर्तमान में तो वो हट गए हैं और जो बाइडन ने वहाँ पे प्रेसिडेंसी संभाल ली है। तो जो यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप थे वो दो बार इम्पीच होने वाले पहले प्रेसिडेंट बने जिनको दो बार इम्पीच किया गया, दो बार महाभियोग जिसके लगाया गया, और वहीं से हमारे देश के संविधान में इम्पीचमेंट की प्रोसेस को लिया गया। मान लो ऐसा होता क्या है कि कभी भी राष्ट्रपति जो है अगर मान लो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम नहीं कर रहा है या अपनी मनमर्जी कर रहा है, जो सरकार को बेकार लगता है, तो संसद में वो रेजोल्यूशन ला के महाभियोग का या इम्पीचमेंट का वो राष्ट्रपति को हटा सकती है। यही प्रावधान जो है वो महाभियोग का प्रावधान कहलाता है। लेकिन उसमें आपको स्पेशल मेजॉरिटी चाहिए होती है दोनों सदनों में, लोकसभा में भी और राज्यसभा में। आई थिंक ये पॉइंट क्लियर हो गया। तो इसका सही जो आंसर है ऑप्शन ए है, यूएसए। अगला प्रश्न है, ध्यान से देखना और सही आंसर कमेंट बॉक्स में अटेम्प्ट करना। प्रश्न क्या कहता है कि how many parts the Indian constitution है, मतलब क्या भारत का जो संविधान है उसमें कितने भाग हैं। चारों विकल्प मैंने आपको दे दिए हैं, सभी विकल्प पढ़ना। पहला विकल्प कहता है बारह पार्ट हैं, दूसरा कहता है यहाँ पे बाईस पार्ट है, तीसरा कहता है यहाँ पे अठारह, और जो अंतिम विकल्प है वो कहता है पच्चीस पार्ट है। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन होगा डी। ये बहुत आसान क्वेश्चन है, परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो पच्चीस पार्ट है हमारे संविधान के, पच्चीस, twenty five parts are available in our constitution. तो सही जवाब हो गया आपका ऑप्शन डी। आई थिंक ये बहुत आसान प्रश्न है, इसको बहुत ज़्यादा एलिबरेट करने की जरूरत नहीं है। और आर्टिकल्स के सेक्शन में मैंने इन चीज़ों की डिटेलिंग करा रखी है, तो आप चाहो तो Exampass का जो यूट्यूब चैनल है वहाँ पे मेरे लेक्चर्स की सारी PDF या फिर सारे जो डिटेलिंग है आप ले सकते हो वहाँ से। प्रश्न अगला कहता है कि भारत सरकार अधिनियम जो 1935 में आया था वो किस पर आधारित था, किस पर आधारित था? भारत सरकार अधिनियम 1985 में जो आया था, 1935, sorry for saying that thing, 1935 में जो भारत सरकार अधिनियम आया वो किस पे बेस्ड था? चारों विकल्प थे आपके, Simon commission, Lord Curzon commission, Dimitri thesis और लॉर्ड क्लाइव। तो सही ऑप्शन आपका ऑब्वियसली साइमन कमीशन है। साइमन कमीशन के हिसाब से ही 1935 का जो भारत सरकार अधिनियम है ये लाया गया और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है ध्यान से देखना, क्योंकि भारत सरकार अधिनियम का जो मेजर पोर्शन, अभी देखो हमारा जो संविधान है इसमें मोस्टली जो पार्ट्स हैं वो भारत सरकार अधिनियम 1935 से लिए गए हैं और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। साइमन कमीशन एक आया था भारत में, जिसके हिसाब से भारत में रूल कैसे करना है, भारत में कैसी एक तरह से सजा होगी किस चीज़ की, किस चीज़ का क्या कानून होगा, ये सब आधारित है। तो आंसर आपका हो जाएगा Simon commission. Lord Curzon, Dmitri Thristchev, ये सब गलत आंसर है। सही आंसर आपका है option A Simon commission. Next option, अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत सरकार अधिनियम जो था उसको एक चार्टर के रूप में किसने वर्णित किया। चारों विकल्प आपके सामने मैंने दे दिए हैं। मैं चाहूंगा अपने जो भी लोग जुड़े हैं वो सभी एक बारी इसके जो सही आंसर्स हैं कमेंट बॉक्स में आप अटेम्प्ट करना, जिससे आपकी तैयारी आपको मालूम हो सके। आपको मैं 10-15 सेकंड का टाइम भी देता हूं कि आप इसको देख लो और सही आंसर इसको कमेंट बॉक्स में अटेम्प्ट करो। सही आंसर मैं आपको बता दूंगा, 2-4 मिनट या फिर 2-4 सेकंड आप टाइम ले लो। सही आंसर इसका है ऑप्शन सी, भारत के जो पहले प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, जे एल नेहरू, वही इसका सही आंसर है। और कांग्रेस का एक अधिवेशन हुआ था, कांग्रेस का एक अधिवेशन हुआ था जिसमें उन्होंने ये बात कही थी कि जो भारत सरकार अधिनियम है उसको हमें इनेक्ट करना चाहिए और एक तरह से चार्टर ऑफ बॉन्डेज है, इसको हमें नहीं लागू करना चाहिए। ये आपको क्लियर हो गया होगा। ऑप्शन सी जिसने भी करा उसका आंसर बिल्कुल सही है। एक, एक कांग्रेस अधिवेशन में ये बात उन्होंने कही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है कि who is the custodian of Indian constitution, मतलब क्या हमारा जो संविधान है उसकी रक्षा कौन करता है, उसका संरक्षण कौन करता है और उसकी देखभाल कौन करता है। उसमें मान लो किसी का फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है, मान लो किसी का कोई राइट वायलेट हो रहा है, तो उसको कौन प्रोटेक्शन देगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए नहीं है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। ऑप्शन ए में आप कंफ्यूज मत हो जाना। राष्ट्रपति के पास पहला नागरिक होने का अधिकार है, राष्ट्रपति के पास बहुत सारी पावर्स है, लेकिन जो कस्टोडियन ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहा गया है वो कहा गया है सुप्रीम, जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं या फिर सुप्रीम कोर्ट को यह अथॉरिटी दी गई है कि आप जो माना जो मूल अधिकार है या फिर जो नागरिकों के अधिकार हैं उसकी रक्षा करिए। क्योंकि देखो अब इसमें क्या होता है, सेपरेशन ऑफ पावर से एक टर्म होता है। इसमें क्या होता है कि देखो जो विधायिका होती है और जो कार्यपालिका होती है, जो व्यवस्थापिका होती है, उसमें सभी के पावर्स का सेपरेशन जरूरी है, क्योंकि अगर किसी एक को इतना ज़्यादा पावर मिल जाएगी तो वो ऑटोक्रेट हो जाएगा, वो निरंकुश हो जाएगा और देश उस टाइम पे ऑटोक्रेसी की तरफ मूव कर जाएगा। तो इसलिए सेपरेशन ऑफ पावर करी गई है। और सुप्रीम कोर्ट को ये अधिकार दिया गया कि मान लो कभी किसी नागरिक का जो फंडामेंटल राइट है या किसी भी प्रकार का राइट वायलेट हो रहा है तो सुप्रीम कोर्ट उसकी प्रोटेक्शन करेगी। तो इसका सही आंसर हो गया ऑप्शन बी। जिसने भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया सही ऑप्शन लगाया है उसका आंसर बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, ध्यान से देखना इस प्रश्न को कि पॉपुलर वीटो जो एक टर्म है संविधान संशोधन में, उसको कहाँ से अपनाया गया।
या फिर वो कहाँ पाया जाता है? पॉपुलर वीटो जो टर्म है वो कहाँ पे पाया जाता है संविधान संशोधन का? मतलब क्या, मान लो आपको कभी भी कोई अमेंडमेंट करना है पार्लियामेंट में या फिर कॉन्स्टिट्यूशन में, तो आप कैसे करोगे? तो वो एक प्रोसेस होती है पॉपुलर वीटो की, वो किस देश में अपनाई जाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा आपका, एक बार मैं चाहूँगा आप सभी देख लो, क्योंकि आप सभी भी जुड़े रहो सेशन में, जिससे आपकी भी तैयारी अच्छी होती रहे। सही आंसर आपका बी है। स्विट्जरलैंड जो कंट्री है, जिसको स्वर्ग कहा जाता है दुनिया का, स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड जहाँ पे ज्यूरिक वगैरह जो बहुत इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं, जेनेवा बहुत सारे मुख्यालय जहाँ पे होते हैं, बान जो शहर है स्विट्जरलैंड में ही स्थित है। तो ये जो शहर है स्विट्जरलैंड जो देश है, वहीं पे ये जो पॉपुलर वीटो का टर्म है अपनाया जाता है। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन परीक्षा में पूछा जा चुका है, तो इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना आप। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये पॉपुलर वीटो टर्म, तो आपका आंसर होगा यहाँ पे स्विट्जरलैंड। अगला प्रश्न आपके सामने है, ध्यान से देखना। प्रश्न क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सरकार की संसदीय प्रणाली की अलग थलग व्यवस्था है या फिर एलिनेबल, एलिनेबल एट्रीब्यूट है। तो एलिनेबल एट्रीब्यूट का मतलब क्या कि एक तरह से दिखाता है कि आपकी जो शक्तियां हैं उसकी सीमाएं ये हैं और किसी और की शक्तियों की सीमाएं ये हैं। बेसिकली ये सेपरेशन ऑफ पावर से रिलेटेड चीज़ है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है, fusion of executive and legislature. मतलब क्या कि जो एग्जीक्यूटिव बॉडी है इंडिया की या जो एग्जीक्यूटिव बॉडी है उसकी जो पावर्स हैं वो उसको लिमिट कर सकता है लेजिस्लेटर, और जो लेजिस्लेटिव बॉडी है उसकी पावर्स जो है एग्जीक्यूटिव जो एक तरह से दोनों का पूरक है और दोनों एक दूसरे से मिलकर सरकार चलाते हैं या देश चलाते हैं। तो ये ऑप्शन इसका जो बी है वो सही है और जिसने भी बी कराया है उसका आंसर बिल्कुल सही है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको आप इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, इससे क्या पता चलता है कि भारत कैसा देश है। तो ये जो टर्म है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी, ये हमारे देश के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है और हमारे देश को ये डिसाइड करता है कि हमारा देश जितने भी भारत के नागरिक हैं सभी को वोट देने का बराबर अधिकार है और सभी के पास अगर मान लो वो अठारह एटीन ईयर्स एबव है, एटीन ईयर्स से ऊपर उनकी एज है, तो वोट दे सकते हैं, उनके पास इक्वल राइट्स है वोटिंग के। और ये ऑप्शन जो सी है इसका और डेमोक्रेटिक, ये बिल्कुल सही है और ये डिसाइड करता है जो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी है ये बताती है कि जो डेमोक्रेटिक कंट्री है इंडिया, ये दुनिया में ऐसा कोई देश नहीं जहाँ पे सभी को समान अधिकार दिए गए हैं। अगला प्रश्न आपके सामने, ध्यान से देखना। What did निरंकुशता का क्या मतलब होता है या निरंकुशता ऑटोक्रेसी का क्या मीनिंग होता है? चारों विकल्प मैंने आपको दे दिए हैं। मैं चाहूंगा एक सभी, एक बारी सभी लोग कमेंट बॉक्स में अपने जो आंसर है वो अटेम्प्ट करना, आपके लिए बहुत ज़रूरी क्वेश्चन है और आजकल काफ़ी न्यूज़ में था ये, इंपॉर्टेंट है ये, न्यूज़ में था ये, निरंकुशता से रिलेटेड चीज़ें थी।
सही आंसर इसका है ऑप्शन सी, जिसने भी कहा है कि एब्सोल्यूट रूल बाय वन, मतलब क्या एक ही आदमी का शासन। देखो कभी भी किसी देश में अगर मान लो ऑटोक्रेसी आ जाती है, जैसे कि आपने एग्जांपल में देखा होगा जो नॉर्थ कोरिया है जहाँ के शासक किम जोंग है, वहाँ पे ऑटोक्रेसी चलती है। चाइना हो गया, वहाँ पे शी जिनपिंग है, वहाँ पे ऑटोक्रेसी चलती है। और भी बहुत सारे ऐसे देश हैं जहाँ पे ऑटोक्रेसी चलती है। और ये देश जो है उनकी जो लोकतंत्र है, उनकी जो पब्लिक है, इसके लिए बहुत बड़ा खतरा है, थ्रेट है। तो आंसर आपका सी है, एब्सोल्यूट रूल बाय वन। तो अगला जो प्रश्न है आपके सामने मैं लेके आ रहा हूँ, ध्यान से देखना प्रश्न को। कहता है कि 1935 में एक संविधान जो कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली हुई थी, उसके लिए सजेशन किसने दी थी कि हमारे देश में एक कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली होनी चाहिए, इसकी सलाह किसने दी थी? आपके चारों विकल्प मैंने यहाँ दे दिए हैं। मैं चाहूँगा अपना जो सही आंसर है कमेंट बॉक्स में आप सभी अटेम्प्ट करना। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी है, एम एन रॉय साहब थे, M N Roy, M N Roy यहाँ लिखा हुआ है वैसे तो स्पेलिंग वगैरह की कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ चीज़ें लिखी हुई हैं। और इन्होंने सजेस्ट करा था कि भारत में एक पार्लियामेंट्री कमीशन होना चाहिए, एक जैसे कॉन्स्टिट्यूशन का असेंबली होनी चाहिए, जिससे हमारा देश का जो संविधान है वो बनाया जा सके और देश के विकास के लिए उसमें सहायता मिल सके। अगला प्रश्न आपके सामने है कि निम्नलिखित में से किसमें भारतीय संविधान, अच्छा अच्छा लिखित संविधान की विशेषता लिया है? क्या रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन जो है इंडिया का वो कहाँ से एट्रीब्यूटेड है? चारों विकल्प मैंने आपको दे दिए हैं। रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ से एट्रीब्यूटेड है इंडिया में? एक बार आप सभी वीडियो को पास करके अपने जो उत्तर है कमेंट बॉक्स में अटेम्प्ट करना, जिससे आपको आपकी तैयारी का मालूम हो सके। सही आंसर इसका अगेन देखो, यूएस से हमने बहुत सारी चीज़ें ली हैं, यूएस से हमने फंडामेंटल राइट्स लिए हैं, प्रेसिडेंट लिया है, प्रेसिडेंट की इम्पीचमेंट लिया है, और ये सब चीज़ें देखो रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन ये सभी हमने यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन से अडॉप्ट करा है। तो जो Sources of Indian Constitution है उसमें मेजर पोर्शन जो है यूएस का है, तो यूएस को आप इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, यूएस से बहुत सारे क्वेश्चन आ सकते हैं। यूएस हमारा क्लोज एलाई है इस टाइम पे, इसकी कैपिटल है Washington DC, United State of America, इसकी कैपिटल वाशिंगटन डीसी है। प्रेसिडेंट इसके जो बाइडन है, और जो वाइस प्रेसिडेंट बनी है कमला हैरिस, वो भारत की उनकी एंसेस्ट्री है, मतलब क्या उनकी माता भारतीय थी और पिता उनके अफ्रीकन थे, एक तरह से इंडियन उतनी एथनिसिटी मानी जाती है। तो जो यूएस है वहाँ पे अभी तक किसी वो भी कोई भी एशियन एथनिसिटी का आदमी प्रेसिडेंट नहीं बना है, तो कमला हैरिस ऐसी फर्स्ट है जो वहाँ की वाइस प्रेसिडेंट बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि जो उद्घाटन बैठक हुई थी या फिर इनॉग्रल मीटिंग जो हुई थी पार्लियामेंट्री कमीशन की या फिर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की, उसकी जो अध्यक्षता है किसने की थी? चारों विकल्प मैंने आपको दे दिए हैं। जब भारत की पहली संविधान सभा की बैठक हुई थी तो उसकी अध्यक्षता किसने करी थी? चारों विकल्प मैंने दे दिए हैं। सही आंसर मैं आपको बता दूंगा। ऑप्शन यहाँ पे बी जो है डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा।
इन्होंने किया था किसने? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने किया था उसका क्या? अध्यक्षता। राजेंद्र प्रसाद को लेकर आप कंफ्यूज मत हो जाना। राजेंद्र प्रसाद जो थे वो संविधान सभा के तो अध्यक्ष थे, लेकिन उद्घाटन बैठक के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। अगला प्रश्न है, ध्यान से देखना, आसानी से उत्तर देना और बिना समय गवाए हुए उत्तर देना, क्योंकि आप जितना अच्छे से अटेम्प्ट करोगे क्वेश्चन, जितने जल्दी आप सभी उत्तर दोगे उतना ही बढ़िया प्रश्न आपका निकल के सामने आएगा। तैयारी अच्छी होगी, नंबर अच्छे आएंगे, रैंक अच्छी आएगी और आपका जो सपना है इंस्पेक्टर बनने का, आईएएस बनने का, वो सब पूरा हो पाएगा। और जिससे हमें भी मोराल में हमारे बूस्ट आएगा कि हमारे द्वारा बताए गए जो स्टूडेंट्स हैं, हमारे द्वारा जो एग्जाम पास के द्वारा पढ़ाए गए स्टूडेंट हैं, उनको सिलेक्शन मिल रही है, उनके मार्क्स आ रहे हैं अच्छे। अगला प्रश्न है कि जुडिशियल रिव्यू का जो सिस्टम है, मतलब क्या कि मान लो कोई भी आपके साथ अन्याय होता है, अत्याचार होता है कानून के द्वारा, सरकार के द्वारा, उसकी समीक्षा हो सकती है, जुडिशियल रिव्यू इसको बोला जाता है। उस चीज़ को भारत में कहाँ से लिया गया है या फिर कहाँ से वो चीज़ निकल के आई है, ओरिजिनेट कहाँ से आई है जुडिशियल रिव्यू। जुडिशियल रिव्यू मतलब क्या कि कोई भी अगर निर्णय हुआ है सरकार के द्वारा, संविधान के द्वारा या किसी भी जो अथॉरिटी है, और उसमें आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं गलती है, कोई किसी कोर्ट ने आपको सजा दे दी है और उसके लिए आप रिव्यू चाहते हो, तो वो जो कल्चर है वो सबसे पहले यूएसए से आया है। ऑप्शन सी इसका सही है, United States of America, option C इसका सही है। और यूएसए से ही जुडिशियल रिव्यू का कल्चर आया था। जर्मनी, फ्रांस और ब्रिटेन, ये तीनों ऑप्शन गलत है, सही ऑप्शन है आपका यूएसए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियों का जो पोर्शन है वो कहाँ से लिया गया है? क्या है? रेजिडुअल पावर्स, अवशिष्ट शक्तियां, मतलब क्या कि बहुत सारी पावर्स का एक तरह से कंपोजिशन, रेजिडुअल पावर्स या बहुत सारी शक्तियां जो अन्यत्र शक्तियां मानी जाती हैं संविधान की, वो कहाँ से लिया गया? तो आपका जो ऑप्शन बी होगा कनाडा, ऑप्शन बी कनाडा इसका सही आंसर है। कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो हैं, ट्रूडो हैं और ये नॉर्थ अमेरिकी कंट्री का एक देश है। जस्टिन ट्रूडो यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं और ये नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट जो है या उत्तरी अमेरिका कॉन्टिनेंट का एक देश है और यूएस के साथ इसकी बॉर्डर लगती है, जहाँ पे जो सबसे लंबी बॉर्डर है अप्रॉक्सीमेटली 9000 किलोमीटर के आसपास, उसको मैंने ज्योग्राफी सेक्शन में पढ़ाया है, वो पड़ती है, बहुत ही लंबी बॉर्डर पड़ती है इसकी अमेरिका के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज के सेशन का जो अंतिम प्रश्न है कि भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। How many fundamental duties are included in Indian constitution. तो मैं चाहूँगा आप सभी वीडियो को पॉज करके अपना जो सही उत्तर है कमेंट बॉक्स में डालना, जिससे आपको आपकी तैयारी मालूम हो सके। सही आंसर मैं आपको बता देता हूँ, ऑप्शन जो सी है इलेवन, ग्यारह पार्ट जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं इलेवन है। मैं एक बार इसको इरेज करके सही से बता देता हूँ। Eleven fundamental duties are mentioned in our इलेवन। सही आंसर इसका इलेवन है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने आपको डिस्कस कर लिए हैं। जो दस पहले थे इसकी और बाद में इसमें एक ऐड किया गया था जिसमें क्या था कि जो बच्चे हैं, बच्चों की गार्जियनशिप उनके पेरेंट्स करेंगे और उन्हें स्कूल भेजने की जिम्मेदारी उनके पेरेंट्स की होगी। तो छः से चौदह साल, सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के जो बच्चे हैं, चाइल्ड्स हैं, उनको जो प्राइमरी या एलिमेंट्री एजुकेशन है उसके लिए जो गार्जियनशिप है वो भी एक तरह से उनकी ड्यूटी है कि आप अपनी गार्जियनशिप करो, अपने बच्चों को स्कूल भेजो और उन्हें पढ़ाओ। तो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के सोर्सेस के, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, मैंने आपको डिस्कस कर लिए। आगे की सीरीज में हम इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करेंगे। जो अगली क्लास होगी उसमें बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें आपको पढ़ाऊंगा। तो आप सभी बारह बजे वाली क्लास में साइंस एंड टेक के लिए और दो पंद्रह वाली क्लास में जो जीएस के सब्जेक्ट है जनरल स्टडीज़ के, उसके लिए आ सकते हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस सेशन में जुड़ने के लिए और इस सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं और तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।